हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा Facebook call ads के बारे में। Facebook call ads क्या होती हैं और आप कैसे रन कर सकते हैं, यानी कि जो क्लिक टू कॉल का जो कॉल टू एक्शन बटन है वो आप कैसे यूज़ कर सकते हैं और जन, कॉल जनरेट कर सकते हैं। यानी कि डायरेक्ट जो कॉल्स हैं वो आपके मोबाइल नंबर के ऊपर आएंगे, लोग आपको कॉल करेंगे जो भी आपके कस्टमर्स हैं, और आप वहाँ पर आसानी से सेल्स कर सकते हैं। अगर आप फेसबुक एड्स के अंदर नए हैं या फिर अपने बिजनेस के लिए कॉल्स जनरेट करना चाहते हैं या फिर आप फेसबुक एड्स ऑलरेडी रन करते हैं तो भी आपके लिए ये जो वीडियो है, जो Facebook call ads की वीडियो है, ये काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। इसके अंदर आप काफ़ी सारी नई चीज़ें सीखेंगे। इसके अंदर जो तीन मेन पॉइंट है जिसके बारे में मैं बात करूंगा, सबसे पहला पॉइंट है कि Facebook call ads क्या होती हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, और फेसबुक जो कॉल्स एड्स हैं उनको हम क्यों रन करें। और दूसरे नंबर के ऊपर है जो राइट ऑब्जेक्टिव है, हमें जो फेसबुक कॉल्स के अंदर, अगर आपको पता होगा, अगर फेसबुक के अंदर हम आते हैं और क्रिएट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर काफ़ी सारे जो ऑब्जेक्टिव हैं वो यहाँ पर अवेलेबल होते हैं। और यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी कैंपेन के अंदर जो ऑब्जेक्टिव है हमारे, वहाँ पर जो कॉल एक्स, जो कॉल टू एक्शन का बटन है, यानी कि कॉल now का जो कॉल टू एक्शन बटन है वो अवेलेबल है। मैं आगे बात करूँगा। तो यहाँ पर जो राइट ऑब्जेक्टिव है वो हमें कौन सा चूज़ करना है ताकि हम अच्छी कॉल जनरेट कर पाएँ। और तीसरे नंबर पर आता है कि जो कॉल एड्स के अंदर प्रॉब्लम है, यानी कि जो कॉल एड के अंदर आपको जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेंगी वो क्या हो सकती हैं और उनका सॉल्यूशन क्या है, वो मैं लास्ट में बात करूंगा। तो वीडियो को आप लास्ट तक बिना स्किप किए स्टेप बाय स्टेप ज़रूर देखिएगा ताकि आपको कंप्लीट और सही इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की इन्फॉर्मेशन मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको वीडियोज़ पसंद आती हैं या, या फिर आपकी वीडियोज़ के बारे में जो भी राय होती है आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइए ताकि मैं आगे इम्प्रूव कर सकूं। चलिए बिना देरी के, बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यानी कि जो फेसबुक की कॉल एड है, यानी कि जो जैसे ही आप देखते हैं call to action button call now का है, अगर कोई बंदा कॉल now के ऊपर क्लिक करता है तो डायरेक्ट हमारा एक पॉपअप ओपन होगा कॉल now के लिए, जो हमारी कॉल एप्लीकेशन है वो ओपन हो जाएगी और वो वहाँ से डायरेक्ट हमें कॉल कर सकता है। यानी कि जो भी बिजनेस ओनर होगा या फिर जिसका भी हमने नंबर दिया है वहाँ पर वो कॉल कर सकता है। तो जो कॉल एड्स हैं वो हमें क्यों रन करनी चाहिए? तो कॉल एड्स रन करने के काफ़ी सारे रीज़न हो सकते हैं, ये पर्सन टू पर्सन भी वेरी कर सकते हैं, लेकिन जो मेनली रीज़न है वो मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ। जैसे सबसे पहला रीज़न है कि कॉल now के बटन से थोड़ा सा जो एक ट्रस्ट फैक्टर है वो थोड़ा सा ज़्यादा आता है, क्योंकि ऑनलाइन के ऊपर काफ़ी लोग बिलीव नहीं करते हैं। अगर मैं इसमें स्पेसिफिकली अगर इंडिया की हम बात करें तो इंडिया के अंदर जो ऑनलाइन काफ़ी सारे स्कैम होते हैं और लोग थोड़ा सा कम विश्वास करते हैं। जो ऑलरेडी एग्जिस्टेड कंपनीज हैं जैसे कि अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, इसके अलावा जो एग्जिस्टिंग कंपनीज हैं जिन्होंने अपना ट्रस्ट बनाया हुआ है उनके ऊपर लोग यकीन कर लेते हैं, लेकिन कोई नई वेबसाइट आती है तो उसके ऊपर लोग थोड़ा सा कम यकीन करते हैं। लेकिन जो कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन है उससे जो काफ़ी जो ट्रस्ट है वो अच्छा बना है।
लेकिन फिर भी अगर हम कॉल नाउ का यूज़ करते हैं तो बंदे को थोड़ा सा एक पर्सनल फील आती है, वो हमसे डायरेक्ट बात कर सकता है, एक लाइव पर्सन से बात कर सकता है। और दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पर एक थोड़ा सा क्विकनेस भी आती है कि वो जैसे ही कॉल करेगा तुरंत कॉल लग जाएगा और तुरंत बात हो जाएगी, यानी कि एक फास्ट जो एक्शन होता है वो वाली जो चीज़ है वो भी कॉल ऐड के अंदर आपको देखने को मिलती है। जबकि और जो बाकी के जो कॉल टू एक्शन बटन है, जैसे कि लर्न मोर का है या फिर शॉप नाउ का है, वहाँ पर जाएगा, कब बात होगी, कब प्रोडक्ट आएगा या फिर कब सर्विस मिलेगी, कब कॉल बैक होगा, वो चीज़ें भी यहाँ पर होती हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग ये दो जो मेन रीज़न है ये यहाँ पर हो सकते हैं। अगर आपके अकॉर्डिंग आप किसी और पर्पज़ के लिए कॉल एड्स रन करना चाहते हैं तो वो आप मेरे को कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा। उसके बाद हम आते हैं द राइट ऑब्जेक्टिव. तो जैसा कि मैंने बताया फेसबुक के अंदर काफ़ी ऑब्जेक्टिव होते हैं। जैसे ही हम फेसबुक एड्स मैनेजर के अंदर आते हैं यहाँ पर, तो हमारे पास डायरेक्ट क्रिएट करने का ऑप्शन अवेलेबल होता है। अगर आपको नहीं पता फेसबुक एड्स मैनेजर क्या होता है और आप यहाँ पर कैसे आ सकते हैं और कैसे ऐड रन कर सकते हैं स्टार्टिंग के अंदर, बिल्कुल आप नए हैं फेसबुक एड्स के अंदर, तो मैंने एक ये प्लेलिस्ट बनाई है learn Facebook ads in Hindi. आप इस प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। यहाँ पर जब आएंगे तो यहाँ पर मैंने step by step first first जो वीडियो से लेकर लास्ट जो वीडियो है वहाँ तक स्टेप बाय स्टेप बताया है फेसबुक एड्स क्या होती हैं, तो बिजनेस मैनेजर है फेसबुक बिजनेस मैनेजर, उसका अकाउंट कैसे बनाते हैं, नया एड अकाउंट कैसे बनाते हैं, इसके अलावा पैसे कैसे ऐड करते हैं, कंप्यूटर के ऐड कैसे, जो स्टेप बाय स्टेप है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं वापस अपने जो कैंपेन है उसके ऊपर आता हूँ और हमारे एड्स मैनेजर के अंदर जैसे हम क्रिएट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारे जो ऑब्जेक्टिव हैं वो यहाँ पर ओपन हो जाते हैं। तो अब यहाँ पर मैं बताता हूँ कि कौन-कौन से जो ऑब्जेक्टिव है उसके अंदर जो कॉल टू एक्शन बटन यानी कि जो कॉल नाउ का बटन है वो अवेलेबल है। Brand awareness, reach, traffic, engagement, video views और लीड जनरेशन, इन सभी के अंदर हमारा जो कॉल टू एक्शन यानी कि कॉल नाउ का जो बटन है वो अवेलेबल है। लेकिन आपको कौन सी चूज़ करनी चाहिए, रीच वाली ठीक रहेगी या फिर ट्रैफिक वाली या फिर वीडियो व्यूज वाली, तो ये कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। और दूसरा ये आपके गोल के ऊपर डिपेंड करता है। मान लीजिए आपका जो गोल है वो ब्रांड अवेयरनेस का गोल है, अगर कॉल आती है तो वो एक एडिशनल बेनिफिट होगा आपके लिए। लेकिन अगर आपका जो गोल है वो है कि हमारे पास कॉल ही आनी चाहिए, यानी कि यही हमारा टारगेट है, तो आप ट्रैफिक या फिर लीड जनरेशन का जो कैंपेन है वो आप चूज़ कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर आपका कैंपेन है इंगेजमेंट, तो आप क्या करेंगे, इंगेजमेंट के लिए आप ऐड रन कर सकते हैं। यानी कि जो इंगेजमेंट का मतलब है कि आपकी जो फोटो है उसके ऊपर या फिर जो वीडियो है उसके ऊपर लोग लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करेंगे, तो इस तरह इसको बोलते हैं हम इंगेजमेंट। अगर आपको नहीं पता फेसबुक ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं और कौन सा क्या होता है, तो आप मेरी एक ये वीडियो है, ये आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप इसको देख सकते हैं। डिटेल में आपको सभी कैंपेन ऑब्जेक्टिव के बारे में मैंने पर्टिकुलर बात की है। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए जो इंगेजमेंट है, यानी कि लोग आपकी फेसबुक जो फोटो है उसके ऊपर लाइक कमेंट शेयर करेंगे, तो वो हमारी इंगेजमेंट है। यहाँ पर प्लस पॉइंट है कि हमारे पास कॉल भी आ सकते हैं, सेम हमारा रीच का है। अगर रीच के अंदर फेसबुक क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिखाने के लिए हमारी ऐड को ऑप्टिमाइज़ करेगा।
वहीं पर अगर वीडियो व्यूज़ हम रन करते हैं तो फेसबुक क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो व्यूज़ लाने की कोशिश करेगा, ना कि वो कॉल के ऊपर फोकस करेगा। अगर हम लीड जनरेशन के ऊपर करते हैं तो फेसबुक क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा कॉल लाने की कोशिश करेगा वो, यानी कि वो हमारी ऐड को कॉल के लिए ऑप्टिमाइज़ करेगा। ऐसे लोगों को दिखाएगा ऐड हमारी कि जो लाइकली होंगे कि वो जो ज़्यादा जो कॉल टू एक्शन बटन यानी कि जो कॉल करने के जिनके चांसेस ज़्यादा होंगे उनको फेसबुक हमारी एड्स को दिखाएगा। अब यहाँ पर मैं एक आपको एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ। जैसे कि मान लीजिए आपका कोई प्रोडक्ट है किचन से रिलेटेड, जैसे कि आपने काफ़ी टाइम देखा होगा कुछ ट्रेंडिंग फ़ोटोज़ या फिर जो ट्रेंडिंग वीडियोज़ हैं वो काफ़ी वायरल होती हैं किचन के प्रोडक्ट से रिलेटेड। जैसे कि कुछ टाइम पहले मैंने एक रबड़ के जो ग्लव्स हैं वो देखे थे जो किचन के अंदर बर्तन साफ़ करने के काम आते हैं, या फिर जो गार्डनिंग का सामान होता है घर का, या फिर और जैसे जैसे फर्नीचर का कुछ सामान होता है। तो इस तरह के जो वायरल प्रोडक्ट होते हैं उनके अंदर क्या होता है कि लोग देखते हैं और उनको लगता है कि हाँ ये ज़बरदस्त प्रोडक्ट है और ये मेरे को परचेज़ करना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि वो जो प्रोडक्ट है वो मिलता नहीं है, या फिर हम अमेजन के ऊपर देखते हैं, फ्लिपकार्ट के ऊपर देखते हैं और वो वहाँ पर भी कई बार नहीं मिलता है। तो ऐसे में लोग क्या चाहते हैं कि वो तुरंत उस प्रोडक्ट को परचेज़ कर लें या फिर वो डायरेक्ट कॉल करके पता कर लें कि ये प्रोडक्ट कैसा है और कितने में आएगा। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, वीडियो व्यूज़ का जो कैंपेन है वो आप रन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें पता है कि जो लोग वीडियो देखेंगे वो कॉल ज़रूर करेंगे, यानी कि यहाँ पर चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। लेकिन अगर आपकी नॉर्मल एक फ़ोटो है या फिर एक नॉर्मल वीडियो है और आपको नहीं पता कि, कि यहाँ पर जो कॉल टू एक्शन बटन यानी कि जो कॉल करने के चांसेस हैं लोगों के वो कितने हैं, तो आप जो लीड जनरेशन कैंपेन है वो आप रन कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हमने देखा कि कौन सा जो कैंपेन है वो हमें रन करना चाहिए। तो या, तो यहाँ पर मैं लीड जनरेशन का चूज़ करता हूँ और उसके बाद में हम कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास में कैंपेन एड सेट और ऐड का लेवल आ जाता है। सबसे पहले आपको कैंपेन का नेम चूज़ करना है। ये मैंने वैसे तो ऑलरेडी काफ़ी वीडियोज़ के अंदर बताया हुआ है, वो वीडियो आप चेकआउट कर सकते हैं। जो एक हमारी ये वीडियो है learn Facebook ads in Hindi thirty minute, ये वीडियो अगर आप बिगिनर है तो ये वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको ऑलरेडी पता है तो आप इस वीडियो को देखते हुए कंटिन्यू कर सकते हैं। उसके बाद में हमें जो ऑब्जेक्टिव वो चूज़ हमने ऑलरेडी किया है। उसके बाद में आपको सभी सेटिंग्स है उनको सेम रहने देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद हमें जो एड सेट है हम अपना एड सेट का नेम चेंज कर सकते हैं। उसके बाद में जो लीड का जो मेथड है वो हमें यहाँ पर चेंज करना है और इसका जो मेथड है वो हम कॉल्स कर देंगे। जैसे ही हम कॉल्स करेंगे तो जो हमारा कॉल नौ का बटन है वो एक्टिवेट हो जाएगा, लेकिन वो एड सेट लेवल के ऊपर आएगा, उसके ऊपर भी हम आएंगे। तो यहाँ पर उसके बाद में आपको पेज चूज़ करना है, जो बजट है वो आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर जो हमारा जो कॉल्स हैं आप यहाँ पर एस्टिमेटेड रिजल्ट देख सकते हैं, जो हमारा बजट है उसके अकॉर्डिंग और जो हमने टारगेटिंग सेट की है, जो हमने ऑडियंस की टारगेटिंग सेट की है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये दिखाएगा। अब अगर मान लीजिए मैं आपको वापस बैक जाता हूँ और मैं रीच ऐड के अंदर दिखाता हूँ तो जो हमारा एस्टिमेटेड रिजल्ट है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर जो कैंपेन है वो रीच का चूज़ किया, उसके बाद में मैं फिर से एड सेट के ऊपर आता हूँ और अब यहाँ पर हम अगर देखते हैं, जैसे कि मैंने हमारा पेज चूज़ किया और अब हम जो रीच देखते हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि करीबन एक लाख से लेकर तीन लाख के बीच में जो हमारी रीच है वो यहाँ पर आ चुकी है। अब अगर मैं कॉल टू एक्शन की बात करूं तो कॉल टू एक्शन हमारा आ जाएगा कॉल लेवल के ऊपर, जो एड लेवल के ऊपर। आप यहाँ पर अगर मैं एड सेट लेवल के एड लेवल के ऊपर जाता हूँ और हम यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो हम यहाँ पर देख सकते हैं जो कॉल टू एक्शन बटन है वो कॉल नव का आ चुका है। लेकिन जो हमारा एड सेट लेवल के ऊपर अगर आप आएंगे तो जैसा कि मैंने ऑलरेडी बताया था, ये जो कैंपेन है, ये जो ऑब्जेक्टिव है, इसको फेसबुक रीच के लिए ऑप्टिमाइज करेगा, ना कि कॉल्स के लिए। तो यहाँ पर अगर आपका जो ओनली ऑब्जेक्टिव कॉल्स जनरेट करना है तो आप लीड जनरेशन का जो कैंपेन है उसको चूज़ कीजिए। लेकिन अगर आपको, जैसे मैंने जो किचन वाला एग्जांपल दिया है कि आपको पता है इस वीडियो को जो लोग देखेंगे वो कन्फर्म है कि उनमें से काफ़ी ज़्यादा लोग हैं वो कॉल ज़रूर करेंगे, तो आपको जो कॉल का है वीडियो व्यूज़ आप चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चूज़ करता हूँ लीड जनरेशन का, यहाँ पर मैंने चूज़ किया। फिर से मैं एड सेट लेवल के ऊपर आता हूँ, ऊपर क्लिक करके भी आप यहाँ पर आ सकते हैं। और जो मेथड है हमारा कॉल, इसको हम कॉल्स कर देते हैं। और यहाँ पर ये देखिए, अगर हम इंस्टेंट फॉर्म करते हैं तो ये हमारा लीड्स दिखाएगा। यहाँ पर आप जो एस्टिमेटेड रिजल्ट हैं ये यहाँ पर देख सकते हैं। जो एस्टिमेटेड रिजल्ट हैं वो कैलकुलेट कैसे होते हैं वो मैं किसी और वीडियो के अंदर बात करूंगा। तो यहाँ पर कॉल्स के ऊपर हमने क्लिक किया और जैसे हम स्क्रॉल करके नीचे आते हैं, पेज चूज़ किया, बजट हमने यहाँ पर सेट किया, जो भी बजट आपका है वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और शेड्यूल है, यानी कि कब से आपको ये ऐड स्टार्ट करनी है। उसके बाद में जो ऐड शेड्यूलिंग का ऑप्शन है वो हमारे पास अवेलेबल है। ऑडियंस के ऊपर अगर हम आते हैं तो जो मेन हमारी रहेगी ऑडियंस है, जैसे कि यहाँ पर मैं ऑडियंस सेलेक्ट करता हूँ, अगर हम दिल्ली यहाँ पर डाल देते हैं तो यहाँ पर हमने दिल्ली डाला तो जो हमारे रिजल्ट हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं चेंज हो चुके हैं। तो बजट को मैं थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ ताकि हमारे पास जो आइडिया है एक वो आ जाए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एस्टिमेट रिजल्ट है, अब यहाँ पर हमने दिल्ली सेलेक्ट किया तो दिल्ली के अकॉर्डिंग जो एस्टिमेट रिजल्ट है वो दिखा देगा। दूसरा, ज़रूरी नहीं कि जो एस्टिमेट रिजल्ट है वो बिल्कुल एग्जैक्ट हो। जब आप एक बार, ये सिर्फ एक एस्टिमेटेड रिजल्ट है, जब आप एड को रन करना स्टार्ट करोगे तब आपको एग्जैक्ट जो रिजल्ट है तब आपको पता चलेगा। दूसरा, आप एज चूज़ कर सकते हैं, किस एज से लेकर किस एज तक जो एड है वो आप दिखाना चाहते हैं, मेल फीमेल। और उसके बाद में हमारा डिटेल्ड टारगेटिंग का है, यहाँ पर आपको क्या करना है कि जो भी हमारा प्रोडक्ट है उससे रिलेटेड आपको सेल करना है। जैसे कि मान लीजिए हम हमारा कोई किचन से रिलेटेड प्रोडक्ट है तो यहाँ पर मैं किचन डालता हूँ। जैसे कि मैंने किचन डाला, अगर जो लोग किचन डिज़ाइनर या फिर जो किचन स्टोव, किचन कैबिनेट kitchen garden, kitchen utensil, जो इस तरह, यानी कि मैं स्टार्टिंग के अंदर क्या लेके चलता हूँ, किचन को एक प्रोडक्ट, किचन को एक इंटरेस्ट लेके चलता हूँ और यहाँ पर मैंने किचन का इंटरेस्ट डाल दिया। अब ऐसे लोग जिनका किचन के अंदर इंटरेस्ट है, ऐसे चौंतीस लाख लोग हैं जो दिल्ली के अंदर जो हमने टारगेट एरिया सेट किया है उसके अंदर अवेलेबल है और इस पर्टिकुलर इंटरेस्ट के अंदर है, उनको हमारी जो एड है वो दिखाई देगी। उसके बाद में हमारे पास नैरो ऑडियंस का ऑप्शन भी आ जाता है। अगर आप डिटेल्ड टारगेटिंग को बिल्कुल एडवांस के अंदर सीखना चाहते हैं तो मैंने एक रिसेंटली वीडियो बनाई है फेसबुक एड्स डिटेल्ड टारगेटिंग। आप इसको सर्च करके या फिर जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसको देख सकते हैं, आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाएगी। क्योंकि इस वीडियो के अंदर कवर किया तो वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो जाएगी। उसके बाद में हमें आना है डिटेल्ड टारगेटिंग एक्सपेंशन का जो ऑप्शन है, इसको हमें टिक नहीं करना है। और उसके बाद में जो प्लेसमेंट है वो आप ऑटोमेटिक रहने दीजिए। और उसके बाद में ऑप्टिमाइजेशन और डिलीवरी है उनको हम चेंज नहीं कर सकते। नेक्स्ट के ऊपर हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम नेक्स्ट के ऊपर आते हैं तो हमारा जो एड का नेम है हम सबसे ऊपर डाल सकते हैं। यहाँ पर फेसबुक पेज ऑलरेडी हमने चूज़ किया था। और अगर हम साइड में देखें तो यहाँ पर एक एरर आ रखा है, review one error, enter the phone number field for your ad, यानी कि हमने जो फ़ोन नंबर है वो नहीं डाला है। उसके बाद में जो एड सेटअप है, जो हमारा एड का फॉर्मेट है वो यहाँ पर हमें चूज़ करना है। सिंगल इमेज, वीडियो या फिर हमने कैराउजल की एड्स को रन करना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सी एड रन करेंगे। आप अपने नीड के अकॉर्डिंग जो एड है वो आप रन कर सकते हैं। जो मीडिया है वो आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। जो मीडिया फ़िलहाल मैं इसको एज ऐसे ही रहने दूंगा, यानी कि चेंज आप एडिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो चेंज कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं और इसको वीडियो के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी कि जो आपकी इमेज है आपको यहाँ पर यूज़ करनी है। जैसे आप चेंज मीडिया के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इमेज हमारी आ जाएगी। उसके बाद में आपको क्या करना है, जो प्राइमरी टेक्स्ट है, यानी कि जो प्राइमरी टेक्स्ट हमारा है वो हमारा सबसे ऊपर दिखाई देता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर ये टेक्स्ट डाला प्राइमरी टेक्स्ट, और आप यहाँ पर देख सकते हैं, यानी कि यहाँ पर दिखाई देगा प्राइमरी टेक्स्ट। जो आपका प्राइमरी टेक्स्ट है वो अट्रैक्टिव होना चाहिए, वो बहुत ही ज़रूरी है। आप ज़्यादा ऑप्शन भी डाल सकते हैं, फेसबुक को ऑप्शन दे सकते हैं कि आप या तो ये दिखाए या फिर दूसरा दिखाए या फिर चौथा दिखाए, आप पाँच यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद में आपको हेडलाइन के ऊपर आना है। जो हमारी हेडलाइन है वो यानी कि यहाँ पर जो दिखाई देगी, जैसे कि यहाँ पर मैंने डाला हरी अप कॉल now, तो जैसे हम स्क्रॉल करके प्रीव्यू देखते हैं तो यहाँ पर ये दिखाई देगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा फ़ोन नंबर दिखाई देगा और कॉल नाउ का जो बटन है वो यहाँ पर आ चुका है। उसके बाद में डिस्क्रिप्शन है, फ़ोन नंबर के अंदर आपको जो कंट्री कोड है, हमारा जो कंट्री कोड हमें चूज़ करना है और आप यहाँ पर कोई भी फ़ोन नंबर डाल सकते हैं। जैसे हम डालते हैं तो जो हमारा फ़ोन नंबर है वो आ जाएगा। और ये देखिए जैसे यहाँ पर हमारा फ़ोन नंबर दिखाई देगा, अब कॉल नाउ के ऊपर जो भी क्लिक करेगा तो उसके पास में कॉल जनरेट हो जाएगी और वो हमें कॉल कर सकता है। उसके बाद में जैसे कि हम यहाँ पर आते हैं इनवैलिड कॉल टू एक्शन, ये इनवैलिड दिखा रहा है तो इसको हम प्रीव्यू करते हैं एक बार।
कि इनवैलिड है जो ये क्यों दिखा रहा है। उसके बाद में जैसे ही मैंने फ़ोन नंबर डाला, आप देख सकते हैं जो फ़ोन नंबर है वो हमारा सही है। फेसबुक को अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कोई चेंजेस नहीं किए, जो एरर है वो हमारा यहाँ से जा चुका है। अब हमें डायरेक्ट स्क्रॉल करके नीचे आना है, जो ऑलरेडी सेटिंग्स हैं, टारगेटिंग वगैरह है, वो आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। और उसके बाद में आपको डायरेक्ट पब्लिश के ऊपर क्लिक करना है। आप यहाँ पर पब्लिश के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो हमारा ऐड है वो आपका रन होना स्टार्ट हो जाएगा। और अब यहाँ पर जो मेरा पब्लिश का बटन है वो अनेबल है, क्योंकि अगर हम इसके ऊपर होवर करके आते हैं और क्लिक करते हैं या फिर जैसे ही हम ओवर लेके आते हैं, जैसे ही हम होवर लेके आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो एरर है यानी कि अकाउंट अनसेटल्ड, इसके अंदर जो पेड बैलेंस है वो पे नहीं किया है। इस वजह से जो पेमेंट की इंफॉर्मेशन है वो हमें वेरीफाई करनी पड़ेगी, तब जाके हम इसको रन कर सकते हैं। बाकी आप अपने अकाउंट से रन करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब तक हमने देखा कि आप जो Facebook call ads है वो आप कैसे रन कर सकते हैं, सही ऑब्जेक्टिव कैसे चूज़ करना है, क्यों आपको रन करनी है। अब हम बात करते हैं जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपको क्या आ सकती हैं। यहाँ पर मेन दो प्रॉब्लम है जो आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। सबसे पहला है कि नेटवर्क इशू। मान लीजिए आपने ऐड रन कर दिया और आप एक ऐसे एरिया के अंदर है जहाँ पर मान लीजिए किसी ने कॉल नाउ के ऊपर क्लिक किया, कॉल लगाया, लेकिन आपका कॉल नहीं लगा, नेटवर्क इशू है, तो क्या होगा कि आप जो क्वालिटी लीड्स हैं जो आएंगी वो आप मिस कर देंगे और आपको लगेगा कि जो आपका ऐड है वो परफॉर्म नहीं कर रहा, लेकिन वहाँ पर कॉल जनरेट हो रही है लेकिन आप कनेक्ट नहीं कर पा रहे। जो दूसरा रीज़न है वो ये है कि मान लीजिए आपका फ़ोन ज़्यादा बिजी रहता, आपके फ़ोन के ऊपर ज़्यादा कॉल आती हैं, या फिर मान लीजिए आप काउंटर का नंबर है वहाँ पर क्या है ज़्यादा इंक्वायरी के लिए कॉल आती हैं, फेसबुक एड्स के अलावा कहीं और से भी कॉल आती हैं, तो इस केस के अंदर फिर से सेम प्रॉब्लम आएगी कि आप जो क्वालिटी लीड्स हैं वो आप मिस कर देंगे। तो यहाँ पर जो सॉल्यूशन है वो कई हो सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको कॉल एड्स ही रन करनी है तो आप आईवीआर सिस्टम यूज़ कर सकते हैं, जिसके अंदर जो कॉल है वो मल्टीपल नंबर के ऊपर रिडायरेक्ट हो रिडायरेक्ट हो जाएंगी। जैसा कि आपको पता है आईवीआर के बारे में आप गूगल के अंदर और जानकारी ले सकते हैं। और जो दूसरा ऑप्शन है वो ये है कि आप कॉल एड्स की बजाय कोई और ऐड भी आप रन कर सकते हैं, जैसे कि जो डायरेक्ट लीड जनरेशन यानी कि साइन अप करेगा बंदा वहाँ पर, या फिर आप मैसेज ऐड है वो रन कर सकते हैं, व्हाट्सअप मैसेज या फिर मैसेंजर मैसेज या फिर इंस्टाग्राम मैसेज, वो आपके ऊपर डिपेंड डिपेंड करता है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन लगी होगी। इस वीडियो से रिलेटेड जो भी आपके कमेंट हैं, जो भी आपका सुझाव सजेशन है वो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।